नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आज के मुख्य समाचार में। लेकिन खबर में आगे बढ़ने से पहले अगर आप भी प्रधानमंत्री मोदी के साथ हैं और अगर आपको भी ऐसा लगता है कि मोदी है तो मुमकिन है, तो आप अभी इस वीडियो को लाइक कीजिए और इस लाल बटन को दबाकर चैनल को फ्री में सब्सक्राइब करके घंटी बजाइए। रुख करते हैं अगली खबर की तरफ। कोरोना काल में नौकरी पर संकट, मोदी सरकार दो साल तक खाते में डालेगी पैसे। जी हां दोस्तों, अगर आपके सामने भी नौकरी से जुड़ी समस्या खड़ी हो रही है तो ये खबर आपके लिए है। दरअसल केंद्र सरकार की एक ऐसी स्कीम है जिसके तहत बेरोजगार होने की स्थिति में कर्मचारी को 24 महीने तक पैसे मिलेंगे। आइए इस स्कीम के बारे में विस्तार से जानते हैं। कोरोना संकट की वजह से देश की इकोनॉमी बुरी तरह प्रभावित हुई है। इस हालात में लोगों की नौकरी पर भी संकट के बादल मंडरा रहे हैं। कई कंपनियों ने तो छटनी भी शुरू कर दी है। मोदी सरकार की इस स्कीम का नाम अटल बीमित अटल बीमित व्यक्ति कल्याण योजना है। योजना के तहत नौकरी जाने पर सरकार आपको दो साल तक आर्थिक मदद देती रहेगी। ये आर्थिक मदद हर महीने दी जाएगी। बेरोजगार व्यक्ति को ये लाभ उसकी पिछले नब्बे दिनों की औसत आय के पच्चीस फीसदी के बराबर दिया जाएगा। इस स्कीम का लाभ संगठित क्षेत्र के वही कर्मचारी उठा सकते हैं जो ईएसआईसी की जो ईएसआईसी से बीमित हैं और दो साल से अधिक समय नौकरी कर चुके हों। इसके अलावा आधार और बैंक अकाउंट डेटाबेस से जुड़ा होना ज़रूरी है। अगर आप भी इस योजना का लाभ उठाना चाहते हैं तो आपको सबसे पहले ईएसआईसी की वेबसाइट पर जाकर अटल बीमित व्यक्ति कल्याण योजना के लिए रजिस्ट्रेशन कराना होगा। बता दें, उन लोगों को स्कीम का फायदा नहीं मिलेगा जिन्हें गलत आचरण की वजह से कंपनी से निकाल दिया जा।